सो गाइस, अगर आप लोग सैमसंग के डिवाइस यूज़ कर रहे हैं और अगर आप लोग अपने फ़ोन में डेवलपर ऑप्शंस को इनेबल कर रहे हैं, बट अगर डेवलपर ऑप्शंस को इनेबल करने की आप लोग प्रोसेस को भी फॉलो कर रहे हैं, बट आप लोगों को कुछ इस टाइप का एरर शो कर रहा है डिक्लाइन दिस ऑपरेशन का, और आपका जो डेवलपर ऑप्शंस है वो अगर इनेबल ना हो तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो सिंपल आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे, जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करना होगा, उसके बाद रीसेट पे क्लिक करेंगे और सिंपल हम अपने फ़ोन की जो सेटिंग्स होती है उसे रीसेट कर देंगे। इसमें जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आप लोगों को निश्चिंत रहना है। सो टॉपिक कवर होता है और आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.